हम पढ़ेंगे वांडी ग्राफ जनितर वांडी ग्राफ जनितर एक विध्युत उत्पादन मशीन है जिसके द्वारा दस लाख वोल्ट या उससे अर्धिक विभुवांतर उत्पन निकिया जाता है वांडी ग्राफ जनितर एक विध्युत उत्पादन मशीन है जिसके द्व भ्यास पांच मीटर estout. एक खोकला गोला एस होता है, जिसका भ्यास पांच मीटर होता है, यह खोकला गोला दो इस्तम्भ PP पर टिका रहता है या दो स्टंब PP पर टिका रहता है इसकी लंबाई होती है 15 मिटर इसके अंदर दातु की दो कंगियां होती है C1 और C2 कंगी C1 का संबन बेटरी के धन सिरे से ता कंगी C2 का संबन खोगले गोले S से होता है इसमें P1 और P2 दो घिर्नियां होती है जिसमें से होकर रबर या रेशम का बेल्ट गूंता रहता है क्योंकि यहां एक विद्यूत्रोधी पदारत है अब इसको पूरे वंडिग्राफ जनित्र को एक लोहे के टेंक से धक दिया जाता है ताकि इसमें से आवेश बाहर ना निकल सके और इसे इसके अंदर 15 वायोमेंटली दाप पर गेस भर दी जाती है और इस पूरे टेंक को प्रत्विकरत कर दे आता है अब हम बात करेंगे इसकी कारेवीदी की मैं आपको एक बार और इसकी बनावट बदा रहता हूँ के इसके अंदर एक खोकला गोला एस होता है इसका व्यास 5 मिटर होता है यह दो इस्तंब पी पी पर टिका रहता है जिनकी लंबाई होती है 15 मिटर C1 और C2 दातू की दो कंगियां होती है C1 का संबंध बेटरी के धन सीरे से और C2 का संबंध खोकले गोले इस से होता है P1 और P2 दातू की दो घिर्नियां होती है जिसमें से ओपर विजुत्रोधी पदार्थ जिसे रबरिया रेसम का बेल्ट लगा रहता है इस पूरे वांडिग्राफ दिनित्र को एक लोहे के टेंक से ढग दे आता है और इसके अंदर 15 वायमंडली दाप पर गेस भर दी आती है और इसका संबंद प्रत्वी से कर दिया जाता है अब हम बात करेंगे इसके कारे विदिगी के यग केसे कारे करता है तो कंगी सीवन का संबंद बेटरी के धन सीरे से होता है इसके नुकिले सीरे पर प्रश्ट गनत्व अधिक होता है और इसके बार धनावेश के कारण विद्यूत पवन चलने लगती है कंगी सीवन का संबंद बेटरी के धन सीरे से होता है इसके नुकिले सीरे पर प्रश्ट गनत्व अधिक होता है जिसके धनावेश के कारण इसके सामने विद्यूत पवन चलने लगती है और बेल्टी के सामने वाला सीरा धनावेशित होकर चलने लगता है यह सीरा कंगी उपर रिनावेश तता खोगले गोले एस पर धनावेश प्रेडित हो जाता है अब बेल्ट का सिरा रिनावेश शित हो जाता है और रिनावेश के करण आगे चलने लगता है और यह आगे आकर कंगी सीवन के पास आता है जिसके करण वापर इसके उपर धनावेश आ जाता है यह प्रक्रिया लगातार चलती रहती है जिससे खुकला-गुला हैस अधिक से अधिक आवेश इखटा कर लेता है जिसके कारण यह 10 लाग वोल्ट या उससे अधिक विभवानतर उत्पन कर लेता है अब मैं आपको इसके लाभ बताता हूँ कि इस वीधी के द्वारा 10 लाग पोल्ट या उससे अधिक विभवानतर उत्पन किया जा सकता है इसका दूसरा पाइंट है कि इसके द्वारा प्रोटान अलफा कंड आधी को उर्जा दी जाती है लेकिन इसी के साथ इसके कुछ दोश भी है इसका पहला दोश है कि बड़ा होने के कारण यह अस्विधा जन